Welcome back to your channel dear student. देखिए, भारतीय संविधान से आपके airforce में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछता है। ये कह लीजिए कि सबसे ज़्यादा करंट अफेयर से क्वेश्चन पूछता है, मतलब तीन से चार क्वेश्चन करंट अफेयर से देखने को मिलते हैं। और उसके बाद जो gk के क्वेश्चन आते हैं उसमें ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं वो भारतीय संविधान से पूछते हैं। इसीलिए हमने इसका अलग से एक सीरीज चला दिया जिसमें कि वो स्पेशल क्वेश्चन होंगे जो कई बार रिपीट होते हैं। इसमें हमने आपको बताया कि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से जो क्वेश्चन बनते हैं उसको मैं अलग से कराऊंगा, न सिर्फ क्वेश्चन कराऊंगा बल्कि डिटेल में भी बताऊंगा कि किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति के बारे में क्या-क्या चीज़ें कही गई हैं। ठीक है, तो आइए यहाँ पर इस सीरीज का ये दूसरा वीडियो है, ऑलरेडी पहला वीडियो अपलोड हो चुका है, तो इसको देखते हैं दूसरी वीडियो को। आपने पहला नहीं देखा तो देख लीजिएगा, फिलहाल आप इस वीडियो को देखिए और इस क्वेश्चंस को देखिए और यहाँ पर समझिए और खुद भी ये देखिए कि आपको कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। चार ऑप्शन है और अनुच्छेद दिए गए हैं किस अनुच्छेद में, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए है अनुच्छेद 110 में। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है। अगला कि संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा मौलिक अधिकार बन गई है। ठीक है, तो ये हुआ छियासीवां संविधान संशोधन में, छियासीवां संविधान संशोधन में ये सुनिश्चित किया गया कि 6 वर्ष से लेकर के 14 वर्ष के बच्चों की शिक्षा जो है कि वो मौलिक अधिकार बन गई है। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसमें आप कंफ्यूज भी होते हैं कि संविधान सभा का प्रधान कौन था। इसमें से ज़्यादातर बच्चे जो हैं कि बी आर अंबेडकर को सही करके आएंगे, बट ये गलत है। संविधान सभा का जो प्रधान थे वो थे doctor Rajendra Prasad, option number D. एक चीज़ और आप लिख सकते हैं कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था, मतलब प्रधान या अध्यक्ष वही बात है, तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। जब पूछेगा अ, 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 अध्यक्ष मतलब अस्थायी अध्यक्ष, तो सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएंगे। और जो बी आर अंबेडकर थे यानी भीमराव अंबेडकर थे, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। संविधान सभा में प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर। और संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, या संविधान सभा का प्रधान कह लीजिए तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। बात समझ में आई? आगे बढ़ते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है, आप अलग से लिख लीजिए। विधवा पुनर्विवाह एक्ट कब पास हुआ? विधवा पुनर्विवाह एक्ट कब पास हुआ? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 1856 में। डियर स्टूडेंट, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयत्नों से विधवा पुनर्विवाह एक्ट पास हुआ। ये बहुत ही बड़ा एक सफलता थी किसके लिए? ईश्वर चंद्र विद्यासागर के लिए और आने वाली पीढ़ियों के लिए। ठीक है, भारतीय संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं सदस्य थी? तो जब संविधान सभा का गठन हुआ था उस समय भारतीय संविधान सभा में कितनी महिलाएं थीं? तो 15 महिलाएं थीं। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष हुआ? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में संशोधन किस वर्ष हुआ? तो 1976 यानी 1976 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा का सदस्य चुने जाने के लिए प्रत्याशी की आयु होनी चाहिए, यानी कि राज्यसभा का जो सदस्य बनेगा प्रत्याशी, उसकी आयु यानी उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? तो उसकी उम्र है तीस वर्ष होनी चाहिए। कितनी वर्ष होनी चाहिए? तीस वर्ष। ये किसके लिए है? राज्यसभा के लिए है। लेकिन पूछ ले कि लोकसभा के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, तो उसकी है पच्चीस वर्ष। ठीक है, तो यहाँ पर राज्यसभा तीस वर्ष और लोकसभा पच्चीस वर्ष याद रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। अगला है, भारतीय संविधान का चौवालीसवां संशोधन निम्नलिखित में से किस एक प्रधानमंत्री के समय किया गया था? तो मोरारजी देसाई के समय किया गया था। अगला कि पंचायती सॉरी भारतीय संविधान की बारहवीं अनुसूची संबंधित है, तो ये नगर पालिकाओं से संबंधित है। किससे है? नगर पालिकाओं से। वह कौन सा उपराष्ट्रपति था जिसका देहांत अपने कार्यकाल के दौरान हुआ? तो ऑप्शन नंबर डी है कृष्णकांत। भारत में प्रतिनिधि सरकार की नींव किस अधिनियम द्वारा पड़ी? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी सही हो जाएगा, यानी कि भारतीय परिषद अधिनियम 1861। संविधान की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ उत्पन्न होगी? यहाँ पर बात समझ लीजिएगा, यहाँ पर इसका आंसर जो है कि अमेरिका है। लेकिन अगर पूछे कि लिखित संविधान की अवधारणा कहाँ से हुई, तो वह है फ्रांस। फ्रांस तो ऑप्शन में है ही नहीं। लिखित, ये संविधान की अवधारणा पूछ रहा है तो अमेरिका है, लेकिन लिखित संविधान की अवधारणा पूछेगा तो फ्रांस बताएंगे। और अगर पूछ ले कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है, तो भारत का है। ठीक है, किसके मतानुसार न्याय शक्तिशाली का हित है? न्याय शक्तिशाली का हित है, तो इसे, इस बात को पाली मार्क्स ने कहा था, ऑप्शन सी। स्वतंत्रता का अधिकार एक है, तो ये क्या है? नागरिक का अधिकार है। किसका है? नागरिक का अधिकार है, ऑप्शन नंबर सी। अगला देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत एक गणतंत्र गणतंत्रात्मक राज्य है क्योंकि, क्योंकि यहाँ का जो राज्याध्यक्ष, राज्याध्यक्ष है उसे निर्वाचित किया जाता है। आप निर्वाचित करते हैं, उसे चुनते हैं, इसलिए गणतंत्र है। यहाँ पर क्या होता है? वोट पड़ता है। किसने कहा था कि राज्य को आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए? किसने कहा था? एडम स्मिथ ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। भारत में सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था किस राज्य में लागू हुई? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको समझिएगा। भारत में पंचायती राज व्यवस्था किस राज्य में लागू हुई? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, यानी कि राजस्थान में। डियर स्टूडेंट, पंचायती राज व्यवस्था भारत में राजस्थान में लॉन्च हुई और राजस्थान के नागौर जिले में। किस जिले में? नागौर जिले में। गांव का नाम पूछेंगे तो भी हम, हमें वो याद है, ठीक है। नागौर जिले के बगधरी गांव में हुआ था। और कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1959 में, ठीक है, 1959 में, 2 अक्टूबर 1959 में, ठीक है, राजस्थान के नागौर जिले में बगधरी गांव में हुआ था। और उस समय प्रधानमंत्री कौन थे? 1959 में कौन थे?
जवाहरलाल नेहरू, तो उन्होंने ही लॉन्च किया था। क्लियर? लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर समझ लीजिएगा, संविधान के किस अनुच्छेद ने राष्ट्रपति को सरकार से सूचना प्राप्त करने का अधिकार प्रदान किया है? यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए से हो जाएगा, यानी 78 1, ठीक है, अठहत्तर एक में कहा गया है कि जो राष्ट्रपति है को सरकार की सूचना प्राप्त करने का उनको राष्ट्रपति को अधिकार है। क्लियर? तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चंस, उम्मीद है कि आपको समझ में आए होंगी चीज़ें। कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लीजिएगा। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और अभी तक आप हमारी बात सुन रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए ताकि हमें समझ में आए कि हमारी बातें आप तक पहुँच रही है। तैयार रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।